Hi guys, my name is Rudra and welcome to our YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग Unboxing करने जा रहे हैं हमारा नया माइक का, जो कि है Zoom H1n। Recently ये माइक मैंने अमेज़न से परचेज़ किया हुआ है और ये माइक यूट्यूबर्स में से बहुत ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करते हैं और यूट्यूब कम्युनिटी में ये माइक बहुत ही ज़्यादा फेमस है। और अगर मैं बात करूँ Zoom H1n mic की, तो इसका जो ऑडियो क्लैरिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आप लोग movie making, film making, जो शॉर्ट फिल्म होता है, अगर वो आप लोग बनाना चाहते हो, इवन अगर आप लोग सिंगिंग में इंटरेस्टेड हो, तो ये माइक आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे गाइज आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वी आर फॉर क्रिएटर्स। यहाँ पे मैं आप लोगों को शो कर देता हूँ, आप देख सकते हो कि वी आर फॉर क्रिएटर्स यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये क्रिएटर्स लोगों के लिए जो कि मूवी, फिल्म या फिर यूट्यूब कंटेंट बनाते हैं, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा चॉइस है। तो मैं रिकमेंड करूँगा, अगर आप लोगों में से किसी ने भी Zoom H1 के बारे में कभी भी रिसर्च नहीं किया, मैं आप लोगों को आंख बंद करके ये बता सकता हूँ कि ये माइक एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आप लोग इंटरमीडिएट लेवल पे हो या फिर बेसिक लेवल पे हो और आप आ, अपना यूट्यूब चैनल जस्ट स्टार्ट कर रहे हो और आप सोच रहे हो कि एक नए माइक परचेज करने की और आपका जो ऑडियो का लेवल है उसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की, तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। मेरा जो फर्स्ट माइक है वो है ये Blue snowball आइस माइक। इसको मैंने अराउंड वन ईयर से, मैं पिछले वन ईयर से इसको यूज़ कर रहा हूँ। ये भी मुझे इसका जो प्राइस रेंज है, इसका Zoom H1n का और इसका आ, इसका price price range around same ही है, बट इनका जो क्लैरिटी है ऑलमोस्ट सेम होता है। और एक चीज़ है कि प्राइस रेंज के हिसाब से अगर मैं बात करूँ कंपैटिबिलिटी की, ये थोड़ा बल्कि होता है, बट ये बहुत ही मतलब आप आसानी से इसको कहीं पे भी ले जा सकते हो। और इसका जो ऑडियो आउटपुट है, इंडोर हो या आउटडोर हो, बहुत ही अच्छा है। ये बाहर के नॉइज़ेस को ऑटोमेटिकली कैंसिल कर देता है और इसमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शन है जिसको कि आप यूज़ करके अपना ऑडियो लेवल को मतलब नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हो। तो इसलिए इस माइक को मैंने ख़रीदा रिसेंटली अमेजोन के टाइम। बहुत टाइम से मैं सोच रहा था इस माइक को ख़रीदने की, क्योंकि मेरे पास ये normal blue snowball ice mic है। और जब मैंने डीएसएलआर ख़रीदा तो मुझसे मुझसे मतलब जब मैं चाहता था कि कंटेंट क्रिएट करना, तो मैं टेबल के बाहर के कंटेंट में क्रिएट नहीं कर पा रहा था, क्योंकि आ, ये Blue snowball आइस मैंने अपने टेबल के साथ ऑलरेडी कनेक्ट करके रखा हुआ है, तो बहुत टाइम मुझे इसका प्रॉब्लम आ रहा था। तो इसलिए मैंने सोचा कि एक छोटा सा सुपर कंपैटिबल माइक जो कि मैं कहीं पे भी कैरी कर सकूं और कहीं पे भी मैं वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकूं, क्योंकि जॉब के रिलेटेड काम पे मुझे बाहर जाना पड़ता है और वहाँ पे मैं वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर पाता। और ऑल्दो मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ तो उसका ऑडियो क्लैरिटी बहुत ही बेकार होता है। तो इसीलिए आ, मैंने इस माइक को परचेज़ किया रिसेंटली। इस, इसका जो प्राइस है अराउंड एट थाउजेंड के आसपास है, बट मुझे ये प्राइस समवेयर अराउंड फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड में आ गया, क्योंकि रिसेंटली इंडिपेंडेंस डे का आ, हमारा ऑफ़र चल रहा था तो वहाँ पे कुछ ऑफ़र्स थे और उसी के हिसाब से मुझे ये Zoom H1n मैंने ले लिया। आज हम लोग इसका Unboxing करेंगे कि क्या-क्या आता है पैकिंग में। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो इसको ख़रीदने के लिए तो इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक से ख़रीद सकते हो। वो कोई भी एफिलिएट लिंक नहीं है, ऐसे ही नॉर्मल लिंक है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो ख़रीदने के लिए तो वहाँ से आप लोग ख़रीद सकते हो। तो गाइज़ अभी हम लोग Unboxing करेंगे, बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि Zoom H1n में क्या-क्या फीचर है। गाइज़ Zoom H1n को अगर आप लोग देखो तो यहाँ पे गाइज़ दो टाइप ऑफ माइक आपको ऐसे क्रॉस माइक मिलता है और उसके साथ साथ आपको माइक इनपुट और आउटपुट दोनों का ऑप्शन मिलता है, जो कि इसमें नहीं है। Blue snowball आइस में आप अपने आवाज़ को नहीं सुन सकते और आप इसको कोई आउटपुट भी नहीं दे सकते। इवन अगर आप लोग H1n आपके पास माइक है, इसको आप लोग अपने ऑन कैमरा माइक की तरह भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। बस एक छोटे छोटे केबल की ज़रूरत पड़ेगी आपको, जो कि आप माइक के साथ कनेक्ट करो और उसके बाद इसको आप डायरेक्टली अपने कैमरा में ऑन कैमरा माइक की तरह जैसे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि रोड का माइक होता है, रोड वीडियो माइक्रो, उसी की तरह आप लोग इसे यूज़ कर सकते हो। और गाइज़ इसमें आप लोगों को यहाँ पे लो कॉट का ऑप्शन मिलता है, आपको लिमिटर का ऑप्शन मिलता है, आप वॉल्यूम गेन का एक नॉब मिलता है जिसमें कि आप लोग वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हो। इसको मैंने अभी तक Unboxing नहीं किया, चलिए अभी तक Unboxing करते हैं और then हम लोग इसके टेक्निकल डिटेल्स में ऑन the वे में आप लोगों को बताऊँगा। चलिए Unboxing करते हैं। सो गाइज़ अभी ये जो माइक आप देख रहे हैं ये है हमारा Zoom H1n और ये एक बहुत ही अच्छा माइक है। गाइज़ अभी हम लोग इसका Unboxing करेंगे और फ़िलहाल के लिए मैं आप लोगों को बॉक्स पैक दिखा देता हूँ कि बॉक्स पैक कैसा है। आप लोग देख सकते हैं कि बॉक्स बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अभी हम लोग इसका Unboxing करेंगे। तो गाइज़ अभी हम लोग बॉक्स को साइड में रख देते हैं। अभी ये बॉक्स खोलते ही आपको ऐसा कुछ पेपर वर्क पहले दिखने को मिलेगा। गाइस पेपर वर्क में बेसिकली इसमें लिखा है कि इस प्रोडक्ट को आपको कैसे यूज़ करना है, यहाँ पे क्या-क्या बैटरीज लगेंगे, कैसे मेमोरी कार्ड का क्या चीज़ है, तो जो डिटेल्स है इसमें ऑलरेडी मेंशन्ड है। अगर आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आपको ये डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएंगे। आ, बाकी यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिलता है। आ, अभी मैं इसको निकाल लेता हूँ। गाइज़ ये सिंपल वर्जन है, इसके दो वर्जन आते हैं। एक में कुछ एसेसरीज़ वगैरह आते हैं, जैसे कि आ, जो विंड स्क्रीन वगैरह आता है जिसमें कि आपका विंड का नॉइज़ कैंसिल हो जाता है। और माइक कुछ इस तरह सा दिख रहा है जैसे आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा लग रहा है। और माइक का जो बिल्ड क्वालिटी भी है, जनरली ये जो बिल्ड क्वालिटी है ये बहुत ही मतलब प्लास्टिक सा फील है, बट ऐसा नहीं है कि कोई लो क्वालिटी का प्लास्टिक है, बट थोड़ा अच्छा क्वालिटी का रबरी फिनिश वाला आ, है इसका पूरा जो टॉप वाला हिस्सा है। और बाकी नीचे आप लोग देख सकते हैं कि नीचे यहाँ पे एक माउंट है अगर आप लोग एक simple camera on camera mount ले लो तो इसको आप लोग अपने जो कैमरा के ऊपर डायरेक्टली आप इसे कनेक्ट कर सकते हो। ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप लोग स्टार्टिंग में अगर आप लोग इसको, आपके पास कोई ऑन कैमरा माइक नहीं है तो इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। इसमें इसके साथ साथ कोई बैटरी वगैरह नहीं आता, यहाँ पे ट्रिपल ए बैटरी लगता है, बट इसके साथ साथ कोई भी बैटरी हमारे को नहीं मिला और इसके साथ हमें मेमोरी कार्ड भी नहीं मिला। बट इसका जो अपर वर्जन है जिसमें कि सारे एसेसरीज वगैरह आते हैं तो उसमें आप लोगों को ये सारी चीज़ें मिल जाते हैं। यहाँ पे गाइस ऊपर की तरफ आप लोग देख सकते हैं कि एक वॉल्यूम नॉब है, आप लोग मैं दिखा देता हूँ। तो एक वॉल्यूम नॉब है जिसको कि आप मूव करोगे तो इसका जो वॉल्यूम का लेवल है वो ऊपर होता जाएगा, ठीक है। देन यहाँ पे गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लाइन आउट का ऑप्शन है। अगर आप लोग अपना आवाज़ सुनना चाहते हो तो यहाँ पे अपना ईयरफोन कनेक्ट करके अपना आवाज़ ऑन दी वे रिकॉर्डिंग करते हुए सुन सकते हो। देन यहाँ पे गाइज आप लोगों को वॉल्यूम का ऑप्शन मिलता है, वॉल्यूम अप एंड डाउन का, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप लोग जाओगे तो लाइन इन का ऑप्शन है। अगर आपके पास कोई लैविलर माइक है तो आप लोग उसको यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। लैपल माइक अगर आपके पास है, कॉलर माइक वगैरह, तो इसको यहाँ पे आप लोग कनेक्ट कर सकते हो और उस ऑडियो को, लैपलर माइक के ऑडियो को इसके साथ रिकॉर्डिंग कर सकते हो। ये गाइज अपने में एक माइक भी है और ये ऑडियो रिकॉर्डर भी है। इसके साथ साथ एक छोटा सा स्पीकर है, यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है और बाकी सारे छोटे मोटे यहाँ पे ऑप्शन जैसे कि प्ले पॉज वाला ऑप्शन। देन यहाँ पे नीचे जाओगे तो यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट है। आ, ये यूएसबी टाइप सी नहीं है, यूएसबी जो नॉर्मल यूएसबी पोर्ट है। एंड देन यहाँ पे गाइज आप लोगों को ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे गाइज मेमोरी कार्ड का स्लॉट मिलता है, ठीक है। यहाँ पे गाइज अगर आप लोग इसके नीचे की तरफ जाए तो यहाँ पे बेसिकली प्रोडक्ट नंबर लिखा हुआ है और ये है कोई भी अगर ऑडियो आप लोग रिकॉर्डिंग करते हो तो उसको डिलीट करने का ऑप्शन ये है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे डिलीट करने का ऑप्शन है और ये माइक्रो यूएसबी का जो पोर्ट होता है, आपका जो माइक्रो एसडी कार्ड का जो पोर्ट होता है वो यहाँ से आप लोग अपना माइक्रो एसडी कार्ड यहाँ से लगा सकते हो, ठीक है। तो मैंने आ, अभी इसको चालू नहीं किया, मैं अभी आप लोगों को इसका ऑडियो सुना के दिखाऊंगा कि कैसा ऑडियो इसका आ रहा है। आप लोग इसको कंपेयर कर सकते हैं अपने snowball आइस के साथ। मेरे पास snowball आइस है तो मैं इसको उसके साथ कंपेयर करूँगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सा ऑडियो आपको अच्छा लगा। मे बी आपको Zoom H1 का ऑडियो अच्छा लगे और मे बी आपको snowball आइस का ऑडियो अच्छा लगे। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कौन सा आ, सबसे ज़्यादा अच्छा लगा आपको। और दोनों ही फेमस है, ऐसा नहीं है कि कोई एक अच्छा है और कोई एक बुरा है, दोनों ही अपने आप में एक अच्छे डिवाइसेस है जिसको कि आप लोग ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये जस्ट एक फर्स्ट लुक था। अभी हम लोग इसको आ, अपना सारा बैटरी वगैरह, मेमोरी कार्ड वगैरह मैंने ऑलरेडी ख़रीद रखा हूँ और इसको मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। Guys rechargeable triple A battery मैंने ले लिया है और ये है हमारा मेमोरी कार्ड। अभी मैं इसको कनेक्ट करता हूँ एंड देन फिर हम लोग करते हैं इसका ऑडियो टेस्टिंग।
गाइज़ अभी आप लोग जो ऑडियो सुन रहे हो वो है Zoom H1n से, और यहाँ पे गाइज़ एक रेड कलर का बटन जल रहा है, तो इसका मतलब है कि अभी ऑडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है। तो यहाँ बीच में जो बटन है उसको आप लोग क्लिक करके अपना ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हो। एक अपने आप में एक बहुत ही अच्छा माइक है। यहाँ पे एक विंड फिल्टर आप लगा के इसको इसके ऑडियो को और भी अच्छा कर सकते हो। होपफुली इसका जो ऑडियो क्लैरिटी है आप लोगों को अच्छा लगा, and definitely I will try to make more videos with this Zoom H1, क्योंकि इसमें अगर आप लोग शॉर्ट फिल्म वगैरह बनाते हो, क्योंकि अभी मेरे पास कैमरा है तो मैं छोटे छोटे व्लॉग्स या फिर शॉर्ट फिल्म वगैरह बनाऊंगा। एंड डेफिनेटली ऐसे काम के लिए अगर आप लोग ऑडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, और वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए ऑडियो और वीडियो दोनों सिंक होकर चलते हैं, और आप किसी भी चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, ना ही आप अपने वीडियो में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, ना ही आप अपने ऑडियो में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, क्योंकि अगर एक ऑडियंस, आपके ऑडियंस को अगर सही से ऑडियो क्लैरिटी नहीं आ रहा, वो सुन नहीं पा रहा कि क्या हो रहा है सीन में, तो डेफिनेटली वो आपके वीडियो को नहीं देखेगा और आपके वीडियो को स्किप कर देगा। तो होपफुली ये वीडियो का जो ऑडियो है डेफिनेटली आप लोगों को पसंद आया होगा। मेरा snowball आइस का जो ऑडियो है वो भी बहुत ही अच्छा क्लैरिटी का है। बिगिनर्स के लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आ, आप लोग ये snowball आइस ले सकते हैं, जो कि मैं प्राइमरीली यूज़ करता था। एंड Zoom H1 भी अपने आप में एक बहुत ही अच्छा माइक है। यहाँ पे आप लोग अपना ऑडियो का जो क्लैरिटी है उसको भी एडजस्ट कर सकते हो। अगर आप लोग 128 में आप अपना ऑडियो का क्लैरिटी जो बिट्स पर रेट रखना चाहते हो तो वो भी आप लोग रख सकते हो। इसमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं जो कि एक एडवांस लेवल के कंटेंट क्रिएटर को चाहिए। एंड आई होप कि Unboxing आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो मेक श्योर आप कमेंट सेक्शन में बताओगे कि कौन सा ऑडियो आप लोगों को ज़्यादा अच्छा लगा। आपको Zoom H1 का ऑडियो ज़्यादा अच्छा लगा या फिर आपको snowball आइस का ऑडियो ज़्यादा अच्छा लगा। गाइस इसका जो छोटा भाई है वो है Zoom H1, ये Zoom H1n है, उसका थोड़ा सा हायर वर्जन है। यहाँ पे गाइस आप लोगों को एक वॉल्यूम नॉब दिखने को मिल रहा होगा यहाँ पे, तो ये वॉल्यूम नॉब से आप अपना वॉल्यूम भी कंट्रोल कर सकते हो एंड uh, आप इसका वॉल्यूम भी इम्प्रूव कर सकते हो। तो होपफुली वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो make sure you subscribe to our channel, क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग टेक रिलेटेड वीडियोस के साथ हम हमेशा आते रहते हैं। मैनेजमेंट, टेक, डिजिटल मार्केटिंग ऐसे रिलेटेड वीडियोस के साथ हमारे चैनल में जितने भी वीडियोज़ है आप लोग अमेजिंग वीडियोज़ है, आप लोगों को आई होप कि बिल्कुल आपको पसंद आएंगे। And bye bye, I will see you in my next video.